दोस्तों, क्या आप भी Google opinion rewards पर survey का इंतज़ार कर रहे हैं लेकिन survey नहीं आ रहा है? इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिससे आपके Google opinion rewards पर survey आना शुरू हो जाएगा और आप आसानी से survey का आंसर देकर पैसा कमा पाएंगे। वीडियो को अंत तक देखें और जानें कि आपको क्या करना है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। दोस्तों, सबसे पहले आप प्रूफ देख लीजिए, हमारे फ़ोन पर Google opinion rewards की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है जिसमें लिखा है न्यू survey अवेलेबल। अभी हमें दो दिन हुआ है Google opinion rewards account बनाए और हमारे Google opinion rewards में survey आना शुरू हो गया है। अब हम इस survey को करके भी दिखाते हैं, देखते हैं पैसा मिलता है या नहीं। अगर मिलता भी है तो कितना मिलता है। सबसे पहले हम Google opinion rewards को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे Google opinion rewards में एक survey आया है जो कि अट्ठारह घंटे में एक्सपायर हो जाएगा। इस survey को पूरा करने के लिए आंसर survey पर क्लिक करना है। हाँ ठीक है पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमसे एक सवाल पूछा जा रहा है जिसमें लिखा है इनमें से कौन सी श्रेणी आपके रोजगार की स्थिति की जानकारी सबसे अच्छे तरीके से देती है। यहाँ इस सवाल के ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से मैं किसी एक को सेलेक्ट कर लेता हूँ और आगे बढ़े पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैंने आगे बढ़े पर क्लिक किया मुझे दो रुपये मिल गया। इससे पता चलता है कि Google opinion rewards survey पूरा करने पर पैसा देता है। दोस्तों, मुझे केवल दो ही रुपये इस survey के मिले हैं। अलग अलग survey पूरा करने पर आपको और भी रुपये मिल सकता है। यहाँ पर देखिए अभी हमारा बैलेंस जीरो जीरो है। अब मैं इस पेज को रिफ़्रेश करता हूँ। जैसे ही मैंने पेज को रिफ़्रेश किया यहाँ पर हमारा पैसा ऐड हो गया। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं Google opinion rewards में survey लाने का पूरा प्रोसेस। सबसे पहले आपको Google opinion rewards का सही तरह से अकाउंट बनाना है और सेटिंग करना है। सबसे पहले हम जान लेते हैं अकाउंट बनाने का सही तरीका।
सबसे पहले आपको Google play store open करना है और गूगल द्वारा बनाया गया एप्लीकेशन Google opinion reward को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। जैसे ही आप Google opinion reward app को ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको Google opinion reward app में अकाउंट बनाना है, अकाउंट सही तरह से बनाना है और सेटिंग करना है, तभी आप Google opinion reward से पैसा कमा पाएंगे। जिस तरह से मैं अकाउंट बनाऊंगा और सेटिंग करूंगा, अगर उसी तरह से आप भी बनाते हैं तो आपका अकाउंट सही तरह से बनकर तैयार हो जाएगा और आप गूगल से पैसा कमा पाएंगे। अकाउंट बनाने के लिए गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में आपको अपना जीमेल आईडी देखने को मिल जाएगा। अगर आपके फ़ोन में और भी जीमेल आईडी लॉगिन है तो यहाँ पर क्लिक करके सभी जीमेल को देख सकते हैं। आप जिस भी जीमेल आईडी से आईडी बनाना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद Google opinion reward notification का एक्सेस मांग रहा है, आपको अलाउ पर क्लिक करना है।
क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह का पेज दिखाई देगा। इस पेज में यहाँ पर आपको बैलेंस देखने को मिल जाएगा। अभी हम नया अकाउंट बना रहे हैं इसलिए हमारा बैलेंस जीरो जीरो है। यहाँ पर आपको तीन लाइन देखने को मिलेगा। इस तीन लाइन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेगा। सर्वे एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्वे एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में आपको कुछ सेटिंग करना है पैसा कमाने के लिए। क्या सेटिंग करना है चलिए बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं ये सभी ग्रीन कलर से टिक होना चाहिए। उसके बाद लैंग्वेज ऐड करना है। लैंग्वेज ऐड करने के लिए ऐड लैंग्वेज पर क्लिक करना है। उसके बाद लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना है। बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश सेलेक्ट रहेगा। आप चाहे तो इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से अपने कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है। बाय डिफ़ॉल्ट इंडिया सेलेक्ट रहेगा। आपको डन पर क्लिक करना है। अब आपको अपने डिवाइस का लोकेशन का एक्सेस देना है, जिसके लिए अलाउ पर क्लिक करना है। उसके बाद वाइल यूजिंग the app पर क्लिक करना है। उसके बाद इस अलाउ पर क्लिक करना है। अलाउ ऑल the time पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद अब आपका अकाउंट बनकर तैयार हो गया है। अब आप गूगल से पैसा कमाने के लिए एलिजिबल हो गए हैं।
अब आपको क्या करना होगा जिससे आपके Google opinion rewards पर सर्वे आना शुरू हो जाए, चलिए बताता हूँ।
अपना लोकेशन हमेशा ऑन रखें और ऐप को लोकेशन एक्सेस देने की परमिशन दें। अपनी प्रोफाइल जानकारी को सही और अपडेटेड रखें। एप्लीकेशन को समय समय पर चेक करते रहें ताकि आपको नए सर्वे मिल सके। Google opinion rewards ऐप को हमेशा अपडेट रखें ताकि आपको नए फीचर्स और बग फिक्सेस मिल सके। तो दोस्तों ये रहे समाधान जिनकी मदद से आप Google opinion rewards में सर्वे पाने की संभावना बढ़ा सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।